ओम शांति ओम शांति ओम शांति। 28 फरवरी 2022 प्रातः मुरली, ओम शांति। बाप दादा मधुबन, आज के मुरली के महावाक्य, ज्ञानदाता, गीता के भगवान, शिव बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, तुम्हें पढ़ाई से राजाई लेनी है, यह पढ़ाई है तुम्हें डबल सिरताज बनाने वाली। तुम अपने लिए अपनी राजाई स्थापन करते हो। प्रश्न है, कौन सा कर्तव्य एक बाप का ही है जिसके लिए मनुष्य पुरुषार्थ तो बहुत करते लेकिन कर नहीं पाते हैं, चाहते भी हैं लेकिन नहीं कर पाते हैं। उत्तर है, पीसलेस वर्ल्ड को पीसफुल बनाना। अभी पीसलेस है, अब इसी दुनिया को पीसफुल बनाना है। यह काम केवल एक बाप का है। मनुष्य पुरुषार्थ करते हैं, सब मिलकर एक हो जाएं, सारे विश्व में पीस हो, शांति हो। एक दो को पीस प्राइज भी देते हैं, परंतु उन्हें पता ही नहीं कि जब दुनिया में राम राज्य था तब पीस थी, अभी रावण राज्य है, यहाँ पीस हो नहीं सकती। ओम शांति। बच्चों के दिल में आया कि पारलौकिक बाप आया है लेने के लिए, परम धाम का रहने वाला, हम्म, परम धाम से पारलौकिक बाप आता है किसे लेने के लिए? बच्चों को लेने के लिए। कहाँ ले जाएगा? शांति धाम। फिर क्या होगा? जिन्होंने अच्छी रीति पढ़ा है वह सुख धाम में आएंगे। वहाँ आना है वाया मुक्ति धाम से, जहाँ आत्माएं रहने का स्थान है ना, वो मुक्ति धाम है, तो वहाँ से फिर आएंगी, डायरेक्ट नहीं ट्रांसफर हो जाएंगी, वाया मुक्ति धाम से वापस आएंगे। आत्मा समझती है कि बेहद का बाप सुख देने के लिए आया है। सारा दिन यह याद रह सकती है। जिन्हों को निश्चय नहीं वह यहाँ आ नहीं सकते। बाबा की पढ़ाई में वो आ ही नहीं सकते। बाबा कहते बाबा के बच्चे नहीं बन सकते। यूँ तो पूरा संसार ही बाबा का बच-, बाबा के बच्चे हैं, लेकिन जो सतयुगी आत्माएं हैं वो तो बाबा को यथार्थ रीति जानेंगी, ज्ञान को समझेंगी तब तो, है ना। यूँ तो हर एक पुकारता है दुख में, लेकिन कौन, किसको, कौन, कहाँ रहने वाला है, वह कब यहाँ आता है, कब विश्व में शांति होती है, कब कैसे क्या होता है, यह कुछ भी आत्माओं का नॉलेज मनुष्यों को नहीं है ना। तो परमात्मा का नॉलेज कैसे होगा? तो बाबा कहते हैं इस तरह से जो शांति धाम में आने वाली आत्माएँ हैं वो पहले मुक्ति धाम से फिर आएँगी वापस। तो आत्मा समझती है कि बेहद का बाप सुख देने के लिए आया है, है ना। तो जिन्हों को निश्चय होगा वही यहाँ आएँगे, बाकी नहीं आ सकते। तुम ईश्वरीय औलाद हो, बाबा भी समझते हैं मैं बच्चों के सामने आया हूँ। बरोबर कल्प पहले भी पतित भ्रष्टाचारी दुनिया में आए थे। यहाँ सब भ्रष्टाचारी हैं, वहाँ हैं सब श्रेष्ठाचारी। यथा राजा रानी तथा प्रजा। यह खेल है ईश्वरीय संप्रदाय और आसुरी संप्रदाय का, नई और पुरानी दुनिया का, दुख और सुख की दुनिया का, हम्म, रात और दिन का। तो रावण राज्य और राम राज्य। तो इस तरह बाबा कहते हैं कि यह खेल ही है हार और जीत का, है ना। तो गीत है किसने यह सब खेल रचाया। जब कोई गीत बजता है तो दिल में आना चाहिए कि बाबा ने हमको बहुत ऊंच बनाया है। ऊंचे ते ऊंचा बाप जरूर ऊंच ही बनाएंगे। ऐसे बाप की बहुत महिमा है। कोई भी कुछ करते हैं तो उनकी महिमा होती है, बिना कुछ करे तो कोई किसी को यूं ही नहीं महिमा कर देता। तो कोई भी कुछ करते हैं तभी महिमा होती है। फलाने धंधे में बड़ा अच्छा है, फलाना मनुष्य बड़ा होशियार है। हर कोई में गुण होते हैं। परम पिता परमात्मा की महिमा सबसे भारी है। हर एक मनुष्य मात्र को अपना अपना पार्ट मिला हुआ है। परम पिता परमात्मा को भी बड़े ते बड़ा पार्ट मिला हुआ है। इस ड्रामा में बड़े बड़े मुख्य पार्टधारी कौन हैं? कौरव और पांडव, दोनों को भाई भाई दिखाते हैं। फिर उस तरफ दिखाते हैं बड़े बड़े भीष्म पितामह, अश्वत्थामा आदि। यह सब विद्वान पंडितों के नाम हैं। अब विद्वान थोड़े ही युद्ध के मैदान में लड़ाई करेंगे। लौ नहीं है, झूठी काया झूठी माया झूठा सब संसार। रावण झूठ। हमने आत्मा को विस्मृति में गए कि मैं आत्मा हूँ। यह विस्मृति को जैसे ही हुआ वैसे ही ये भूल भुलैया का नाटक है ना। जब हम भूलते हैं तो दुख, और जब हमें याद आता है ज्ञान के द्वारा तो सुख। तो विस्मृति में हम गए और हमने शरीर को सब कुछ समझा, तो बस इसे ही बाबा कहते हैं कि झूठी माया है ना, झूठी काया।
शरीर तो एक दिन छूट जाता है, तो ये काया झूठी है, है ना, जिससे हम अपना समझ बैठे हैं। और माया अर्थात पांच विकारों रूपी माया है ना, तो काम, क्रोध, मोह, लोभ, अहंकार, तो वह माया है। यहाँ कोई संपत्ति को माया नहीं कहा है। और यह जो रावण राज्य है वह भी झूठ है, है ना। तो बाबा कहते हैं ये सचखंड थोड़े ना है। और राम रा, राम सत्य बताते हैं, निराकार राम परम पिता परमात्मा को ही सत्य कहते हैं। God is one, God is truth, God is peaceful, God is knowledgeful. तो अब गॉड कौन सा नॉलेज जानता है, कौन सा ट्रुथ जानता है, कौन सा उनके पास में है जो सत्य मार्ग बताते हैं, है ना, कौन सा सत्य ज्ञान है? तो आत्माओं का सत्य ज्ञान बाबा के पास में है। बाबा कहते हैं परमात्मा को सत्य कहते हैं, गॉड is truth, God है ही एक। बाकी जो रचता और रचना के बारे में समझाते हैं वह सब है झूठ। आपने गीत भी बहुत प्यारा सुना है, रचा है सृष्टि को जिस प्रभु ने, वही ये सृष्टि चला रहे हैं। जो पेड़ तुमने लगाया उसका ही फल हम खा रहे हैं। तो जो बीज हमने बोया, कर्म रूपी बीज, उसका ही तो फल खा रहे हैं। अब हम नींबू का बीज डालेंगे तो आम का तो उगेगा नहीं, फल तो नींबू ही आएगा, है ना। तो यही बात बाबा कहते, रचता बाप है जो हम रचनाओं का नॉलेज उनके पास में ही हो और किसी के पास में यह सच नहीं है। तो बाबा कहते हैं, सॉरी, इस तरह से जो रचता और रचना के बारे में समझाते हैं वह सब है झूठ। यह सब ज्ञान की बातें हैं। ज्ञान में सच क्या है, झूठ क्या है, वह बाप आकर समझाते हैं। भारत का गीता ज्ञान तो प्रायः लोप हो गया है। देवताओं के पास में तो यह प्रारब्धि प्राप्ति होती है, उनको यह ज्ञान होता नहीं है। बाबा ने कई बार कहा है कि यह ज्ञान प्रायः लोप हो जाएगा, यहाँ ही यह ज्ञान आकर के वापस हमको संगम पर मिलेगा। बाबा कहते बाकी आटे में नमक मिसल कुछ निशानियां हैं। बाप कहते हैं मैं आकर बच्चों को वेदों शास्त्रों का सार समझाता हूँ। गीता है मुख्य, जिसमें ही भगवान बादशाह हैं। बाप कहते हैं तुमने श्री कृष्ण भगवान का नाम लिख दिया है, परंतु बाप आकर समझाते हैं जिसको तुम भगवान कहते हो वह सतयुग का फर्स्ट प्रिंस है।
वह पहले पहले मेरे से विदाई ले मुक्ति धाम से आया था, सबसे पहले सतयुग का प्रिंस बनने। अच्छा, श्री कृष्ण की इतनी महिमा है, उनका बाप भी तो होगा ना, जैसा बाप वैसा बच्चा। श्री कृष्ण के बाप की महिमा कहाँ गई? उसने किससे बरसा लिया? श्री कृष्ण है सतयुग के आदि का, स्वयंवर बाद लक्ष्मी नारायण बने हैं। वही कृष्ण स्वयंवर के बाद लक्ष्मी नारायण बने हैं। कितने धनवान थे, इतना धन उन्हों के पास कहाँ से आया? इस समय तो कुछ भी नहीं है, क्या हुआ? इतने पदार्थ कहाँ से और कैसे मिले? किसने दिया? Question mark. तुम बच्चे जानते हो कि बेहद के बाप ने पढ़ाया, इस पढ़ाई से बरोबर तुम सतयुग के राजा बनने वाले हो। वह जो अल्पकाल के लिए विकारी राजाएँ बनते हैं, वह कोई नॉलेज से नहीं बनते हैं। जो बहुत दान पुण्य करते हैं वह जाकर साहूकार में जन्म लेते हैं, है ना। यहाँ तुम पढ़ाई से राजा महाराजा बनते हो, सो भी डबल सिरताज। तो कहते हैं सब कुछ करके अपने आप छिपाया। तुम जो बच्चे हो जानते हो बाप ने राज्य दिया था बड़े खुशी से, हाँ, सुखी से। तो बाबा कहते हैं जो जब बाप ने राज्य दिया था तो बहुत सुखी थे, है ना, खुश भी थे, सुखी भी थे। फिर बाबा कहते हैं देवताओं का पूजन कितना अच्छा होता है, पूजन देखना हो तो श्रीनाथ द्वारे जाओ। देवताओं के जड़ चित्रों पर इतना माल चढ़ाते हैं तो खुद जब मालिक होंगे तो क्या नहीं खान पान होगा। जरा सोचिए, इमर्स करिए उन, उस देवकुल में रहने के समय, है ना, खुद को। तो बाबा कहते हैं कितना अच्छा खान पान होगा, नई दुनिया है ना, नई खेल खेती माल अच्छा देती है, हम्म, नई खेती माल अच्छा देती है। पुरानी होने से ताकत कम हो जाती है, है ना, और उसकी उर्वरक क्षमता कम हो जाती है ना। तो तुम बच्चों ने साक्षात्कार किया है। अब छोटे से एग्जाम्पल से समझते हैं। पहले एग्रीकल्चर लैंड में, जो कृषि में जमीन में, उसमें तीन फसलें आया करती थी और तीन चार, अ, माह के लिए उसे यूँ ही खाली छोड़ दिया जाता था।
एक चार महीने के लिए आराम से सब किसान भाई रेस्ट किया करते थे। अब तो फसल को इतना और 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 प्राप्ति के चक्कर में, धन के चक्कर में खेतों को, मिट्टी को, कभी भी एग्रीकल्चर लैंड को उसको खाली नहीं छोड़ते हैं। और नई नई जो तकनीकें अपना करके नई नई मशीनरी के द्वारा, उर्वरक शक्ति के द्वारा ना जाने कैसे कैसे जो है केमिकल्स का छिड़काव कर करके ज़मीन को बंजर जैसा बना दिया। अब वो भी तो चाहती है थोड़े समय के लिए गोद को खाली रखें, थोड़े समय के लिए हम ऐसे ही खाली रहें। तो उसमें इतना डाल डाल करके अब कोई भी किसान फ्री नहीं रहते हैं, ना ही खेत फ्री रहते हैं, है ना। फसल कटी फिर डाल दी, फिर कटी फिर डाल दी, तो अब खाली ही नहीं छोड़ते हैं। तो बाबा कहते हैं वो भी तो देते देते थक जाती है ना, उगाते उगाते फिर वो भी तो पुरानी होती है, उसकी क्षमता कम हो जाती है। तो बाबा कहते हैं इस तरह से देखो पुरानी होने से ताकत कम हो जाती है। तुम बच्चों ने साक्षात्कार किया है, बाप समझाते हैं ऐसे ना था, फिर क्या हुआ? तुम्हारे ऊपर पांच विकारों रूपी माया आकर चटकी और तुम कांटे बनते गए, है ना। बॉम्ब ब्लास्ट हुआ ना रावण का, तो दुनिया के कोने कोने में मनुष्य आत्माएं बाबा के बच्चे बिखर गए, है ना। तो अपने अपने अनुसार जहाँ तहाँ चले गए। तो बाबा कहते हैं माया आकर चटकी और कांटे बनते गए। बबूल का झाड़ होता है ना, उसमें कांटे बहुत होते हैं, उसको कहा जाता है कांटों का जंगल। इस समय एक एक मनुष्य कांटा है, काम कटारी चलाते रहते हैं। माया के चटकने से रावण राज्य हो गया है। तुम हो गुप्त वेश में, किसको भी पता नहीं। तुम बच्चे अभी कल्प पहले मुआफिक श्रीमत पर चल रहे हो। सिर्फ कल्प पहले मुआफिक नहीं, कल्प कल्प के मुआफिक। हम्म? ऐसा नहीं है कि ये ड्रामा एक बार यहाँ से आदि से शुरू होगा तो कलयुग में आकर के खत्म होगा, फिर दोबारा रिपीट नहीं होगा। नहीं, बाबा कहते हैं सिर्फ कल्प पहले नहीं, कल्प कल्प, ये साइकिल कभी रुकता नहीं है। अखंड भारत, अखंड मनुष्य रूपी सृष्टि का अखंड ये जो है पार्ट, ये चलता रहता है। परमात्मा अविनाशी, आत्मा अविनाशी और ये सृष्टि प्रकृति भी अविनाशी, लेकिन ये अपना समय अनुसार अपना स्वरूप जब जरूर बदलती। फिर प्रकृति को मिथ्या कह दिया। बाबा कहते मिथ्या नहीं है, वो अपना स्वरूप बदलती है। शरीर भी तो बदलती है ना, आत्मा एक छोड़ दूसरा लेती है, प्रकृति को बदलती है, आत्मा खुद को थोड़ी बदलती है, आत्मा तो एक ही है, है। इस तरह बाप बैठ समझाते हैं कि तुम बैठ बाप से राजयोग की शिक्षा सीखते हो, तुम हो नॉन वायलेंस, तुम अननोन हो, तुम अपने को जानते हो। दुनिया तो नहीं जानती कि यह शक्तियां गुप्त रीति योग बल से विश्व पर अपनी देवी राजाई स्थापन कर रही हैं। तुम हर एक अपनी बादशाही लेने का पुरुषार्थ करते हो, वह सिपाही लोग लड़ते हैं अपने बादशाह के लिए, परंतु तुम अपने लिए सब कुछ करते हो। भारत को ही गोल्डन एज बनाते हो। जो जो बनाते हैं वही आकर फिर राज्य करेंगे। गोया तुम भारत की सेवा करते हो, लेकिन गुप्त। जो करेंगे वही फल पाएंगे। जो मेहनत कर राजा रानी प्रजा बनेंगे वही आएंगे, भारत में ही आकर राज्य करेंगे। तुम्हारी यहाँ है शिव शक्ति पांडव सेना, इसीलिए पांडवों को कम दिखाया है, पांच पांडव गाए हुए हैं और कौरव ज्यादा दिखाए हैं ना। तो बाबा कहते हैं पांडव सेना। पांडव अक्षर पंडे पर है, पंडे पर है। बाप ने आकर समझाया है मुख्य रूहानी पंडा मैं हूं। पांडवों में मेल्स भी हैं तो फीमेल्स भी हैं, प्रवृत्ति मार्ग है ना। बाकी लड़ाई की तो बात ही नहीं। बाहुबल शास्त्रों की आदि की तो शास्त्रों में तो क्या क्या बैठ लिखा है, कितने नाम दिखाए हैं, बाप बैठ समझाते हैं। यह सब ड्रामा की नोंद है। कहते हैं भक्ति से भगवान मिलेगा, भक्ति का फल देना यानी सदगति करना। फिर सतयुग में भक्ति आदि होती नहीं। संन्यास धर्म को तो बहुत थोड़ा टाइम हुआ है, स्वर्ग में यह आना सके। अभी तुम जानते हो कि स्वर्ग में किसका राज्य था, कौन सा धर्म था। बाप आकर देवी देवता धर्म स्थापन करते हैं तो फिर और धर्मों का विनाश होता है, तभी तो एक होगा ना, अनेक खत्म होंगे तब तो एक होगा, आ छूटना है ना। तो बाबा कहते हैं फिर विनाश होता है क्योंकि अनेक धर्मों का खत्मा होना है। तो तुम ईश्वरीय सांप्रदाय के हो, वह है आसुरी सांप्रदाय। यह है ही पतित दुनिया। अभी तुम सब कहेंगे हम ईश्वर की औलाद हैं। ईश्वर कौन है? वह निराकार शिव।
बाबा कहते हैं निराकार शिव है, ब्रह्मा नहीं है। लोग समझते हैं ब्रह्मा ही ईश्वर है। अब ब्रह्म को परम पिता परमात्मा थोड़े ही कहेंगे, अपने को ईश्वर कहते हैं, नाम रख दिया है ब्रह्म ज्ञानी, कोई अर्थ ही नहीं। ब्रह्म महातत्व महतत्व है जहां हम आत्माएं रहती हैं। सालिग्राम भी कहते हैं, रुद्र यज्ञ जब रचते हैं तो परम पिता परमात्मा का बड़ा शिवलिंग और छोटे छोटे सालिग्राम बनाते हैं, परंतु ऐसे है नहीं। परमात्मा बड़ा और आत्माएं छोटी नहीं, उनको कहा जाता है परम पिता परमात्मा, परम आत्मा, सुप्रीम सोल, परम धाम में रहने वाली, एवर प्योर आत्मा याद करती है ऑर्गन्स द्वारा। बाबा कहते अभी यह सब बातें तुम जान, जानते हो, रचना और रच, रचता और रचना के आदि मध्य अंत और मुख्य पाठधारी कौन है, कैसे पाठ बजाते हैं, कौन कितना जन्म लेते हैं, तो यह हिसाब होगा ना। परंतु इनमें भी जाने की दरकार नहीं। बाप कहते हैं बच्चे यह है तुम्हारा धर्मायु जन्म। चौरासी जन्म तो ठीक है, यह धर्म, यह है धर्मायु, कल्याणकारी जन्म, कमायु है ना। तो अभी हमारा कल्याण होने वाला है, इसलिए यह कल्याणकारी जन्म और कल्याणकारी युग कहा जाता है। इस संगम का किसको पता नहीं है। संगम को युगे युगे कहा है, तो चार संगम रख दिए हैं। बाप कहते हैं नहीं, यह तो उतरती कला के हैं। सतयुग से त्रेता होगा तो दो कला कम होंगी, सोलह से चौदह में आ जाएंगे, सूर्यवंशी से चंद्रवंशी में। बाबा कहते दो कला कम होंगी, फिर द्वापर से और कम हो जाएंगी। पतित बनते जाते हैं। यह है वैरायटी धर्मों का झाड़। कितनी भाषाएं हैं, कितनी अशांति है। अब तुम बच्चे जानते हो स्वर्ग में अशांति हो नहीं सकती। यहाँ यहाँ बहुतों को पीस प्राइज मिलती है, पीस तो है नहीं, पुरुषार्थ करते हैं मिलकर एक हो जाएं। पॉप भी कहते हैं कि वननेस हो जाए। सभी ब्रदर्स हैं, परंतु आपस में बनती क्यों नहीं है? उन्हों उन्हों को ड्रामा का तो पता नहीं है। जब दुनिया में एक राम राज्य था तो पीस थी, लड़ाई का कोई जरिया ही नहीं था, है ना? क्योंकि एक धर्म एक कर्म, है ना, श्रेष्ठ धर्म श्रेष्ठ कर्म था। हम्म, तो बाबा कहते हैं जब दुनिया में एक राम राज्य था तो पीस थी, अभी तो रावण राज्य है, अनेक धर्म है, कदम कदम पर भाषा बोली भी बदली हो जाती हैं। मैं बड़ा, मैं बड़ा, मैं बड़ा, मेरा धर्म बड़ा, मेरा जात बड़ा, ऐसा है ना। तो अब इस पीसलेस को फिर से पीसफुल बनाना है। एक बाप का ही काम होगा ना, या तो दुनिया का प्रश्न है ना, वर्ल्ड के फादर को फुरना रहेगा ना। बाप कहते हैं मैं ही वर्ल्ड को पीस में लाता हूँ। भारत में पीस थी ना। पीसलेस आत्माओं को वापस ले जाते हैं वर्ल्ड की पीस के लिए। वर्ल्ड गॉड फादर को आना है, उनका ही पार्ट है। तो कहते हैं सब कुछ करके, सबको सुख शांति दे करके फिर छिप जाते हैं। ऐसा छिप जाते हैं जो सतयुग त्रेता में भी कोई नहीं जानते, द्वापर कलयुग में भी कोई नहीं जानते। जब तक खुद ना आकर अपना परिचय दें, देवताएं भी नहीं जानते। अपनी आत्मा को जानते हैं, बाकी रचता को नहीं जान सकते। हम्म, यह भी ड्रामा की नूंद है और कितना वंडरफुल ड्रामा है। बाप कहते हैं यह नॉलेज प्रायः लोप हो जाती है। यह जो इतने मंदिर शास्त्र आदि बने हैं सब खत्म हो जाने हैं। भक्ति मार्ग की एक भी चीज नहीं रहती है। अभी बाप कहते हैं सिर्फ मुझ एक बाप को याद करो और सबसे ममत्व मिटाओ। सन्यासी तो ऐसे कह ना सके, उनका है निवृत्ति मार्ग। पावन से पतित, फिर पतित से पावन तुमको बनना है। सन्यासियों का भी ड्रामानुसार पार्ट है। यह ना हो तो भारत और ही दुखी हो जाए। हम्म? मुख्य बात है ही पवित्रता की। पवित्रता की ताकत से तुम पतित सृष्टि को पावन बनाते हो बाप की श्रीमत से। हम आत्माएं बाबा के साथ जाने वाली हैं, पवित्र बनते बनते हम पहुंच जाएंगे। यह यात्रा बहुत वंडरफुल है। हे रात के राही थक मत जाना। सतयुग को दिन कहा जाता है। पहले तुम स्वीट होम जाकर फिर दिन में आएंगे। तुम हो रूहानी यात्रा के ब्राह्मण, कितना समझने की बातें हैं। जितना बाप को याद करेंगे पद भी उतना ऊंच पाएंगे। कमाई बहुत है, नहीं करेंगे तो भस्मीभूत हो जाएंगे। कुछ तो मेहनत करनी चाहिए ना। लौकिक बाप को उठते बैठते चलते फिरते याद करते हो ना, पारलौकिक बाप को क्यों भूल जाते हो? लज्जा नहीं आती है? लौकिक बाप को कभी भूलते हो क्या? पारलौकिक बाप जिसने स्वर्ग का वर्षा जिससे स्वर्ग का वर्षा मिलता है उनको भूल जाते हो तो वर्षा भी भूल जाएगा, फिर याद क्या पद, फिर क्या पद पाएंगे। हाँ, युक्ति से बतलाते रहते हैं। बस बाबा आया कि आया, हमको यह शरीर भी नहीं चाहिए। बड़ी मीठी नॉलेज है, देने वाला भी बड़ा मीठा है, स्वीटेस्ट। हम्म, वो मीठा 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 क्या करके हमें भी इतना मीठा बना देते हैं ना, तो बड़ी मीठी नॉलेज है। देने वाला भी बड़ा मीठा है। आधा कल्प दुख में याद करते आए हो, बाबा हमको सभी दुखों से छुड़ाओ। अब तुमको सभी दुखों से छुड़ाते हैं। अगर हमारी मत पर चलेंगे तो मैं तुम्हारा बाप हूँ ना, फिर बाप हूँ ना, तो फिर क्यों कहते हो कि बाबा हम भूल जाते हैं? तुम हो ना, हाँ तुम बच्चे हो ना, शांति धाम सुख धाम जाएंगे ना, मुझ बाप को याद नहीं कर सकते हो। मैं तुम्हें डबल सिरताज बनाऊंगा। बच्चे कहते हैं हाँ बाबा याद करेंगे, फिर कहते हो भूल गया। वंडर है ना, इतना स्वर्ग का वर्षा मिलता है, तुम भूल जाते हो। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लाधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, मीठे बाबा, प्यारे बाबा। सबका साथी सबका सहारा। धारणा के लिए मुख्य सार, पहला बाबा ने कहा बाप की श्रीमत और पवित्रता की ताकत से इस पतित सृष्टि को पावन बनाने की सेवा करनी है, अपने लिए अपना राज्य स्थापन करना है। दूसरा, पारलौकिक बाप जो मीठे ते मीठा है, जिसने स्वर्ग का वर्षा, जिससे स्वर्ग का वर्षा मिलता है, उसे निरंतर याद करना है, भूलना नहीं है। योग बल से अपनी राजाई लेनी है। आज का वरदान है हर बोल द्वारा जमा का खाता बढ़ाने वाले आत्मिक भाव और शुभ भावना संपन्न भव। बोल से भाव और भावना दोनों अनुभव होती हैं। अगर हर बोल में शुभ व श्रेष्ठ भावना आत्मिक भाव है तो उस बोल से जमा का खाता बढ़ता है। यदि बोल में ईर्ष्या, हसद, घृणा की भावना किसी भी परसेंट में समाई हुई है तो बोल द्वारा गंवाने का खाता ज़्यादा होता है। समर्थ बोल का अर्थ जिस बोल में प्राप्ति का भाव व सार हो, अगर बोल में सार नहीं है तो बोल व्यर्थ के खाते में चला जाता है। आज का स्लोगन, हर कारण का निवारण कर सदा संतुष्ट रहना ही संतुष्ट मणि बनना है। हर कारण का निवारण कर सदा संतुष्ट रहना ही संतुष्ट मणि बनना है। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।